अबने नेक्स्ट टॉपिक, हाडी विंग वर प्रिंसिपल, हाडी विंग वर प्रिंसिपल क्या बोलता था हाडी विंग वर प्रिंसिपल ये बोलता था कि जो भी ऐलेलिक फिल्टुपेंसी होगी किसी भी population की consideration में वो एक अधाम same to same होगी या फिर इसी को same बोलने से अच्छा है, बोल दो constant होगी, सबसे अच्छा, constant word बोला उन्होंने तो हम भी constant बोल देते हैं, उन्होंने बोला जो भी allylic frequency होगी, allylic frequency, allylic याने क्या होता है, gene, जो भी genes का frequency होगा, किसी भी population के respect में बात करेंगे, वो हमेशा constant होगा, ठीक है, हमेशा constant होगा, वो कोई भी condition में change नहीं होता है, हाँ conditions हैं, कुछ conditions हैं, जिन conditions में change होगा, बट normal, चुटी-बोटी conditions में वो change नहीं होता है, अब पूछोगे भाईया कि genetic sequencing या फिर genetic frequency क्यों नहीं change हो रही है, यह किस तरह से occur हो रहा है, इसमें क्या ऐसा change occur हो रहा है, जिसके कारद genetic sequencing का frame एकदम से constant है, तो simple से बात है, यहाँ उन्होंने इसी के respect में बोला कि that, जो भी populations के members हैं, इस population के बहुत सारे member होंगे, वो सारे members के बीच में regular meeting होती रहती होगी, इसके कारण यह हमें constant value देखने को मिला, वीडियो clear है? चलो, ठीक है, constant value देखने को मिला, अब बात में फिर उन्होंने अपने इसी hardy weaver principle में इसी सारी चीजों को बोला, कि that, यही सारी इसारी चीजे हैं, जिन्हें वो hardy weaver equilibrium बोलते हैं, hardy weaver equilibrium या फिर hardy weaver equilibrium constant, ठीक है? equilibrium constant भी बोला जाता है, तो दोनों चीजे आप बोल सकते हैं, या फिर hardy weaver constant बोल सकते हैं, तो यह सारी उन्होंने बता है, अब उन्होंने बोला कि that, यह सारी चीजे ठीक है, बड़ हो सकता है, अगर कोई fractulation आता है, fractulation ओकर होता है, तो यहाँ genetic sequences में changes हो सकते हैं, अब बोलो के कौन-कौन से fractulation है, उससे पहले यह किस सारे से define करते थी, उस बात को समझते हैं, तो यह वो, यह hardy weaver principle यह बोलता था, कि that, p square plus q is square plus 2q, 2q, pq, sorry, 2qp लिखो, या pq लिखो, जो लिखना है, लिखो, p and q is calls to one, hardy weaver principle क्या बोलता था, कि that, यह सारे का sum, यह binomial expression का sum कितना होगा, one, यहाँ पास p and q as a population के members को define करते थे, ठीक है, और यह overall is value as a constant हमेशा one ही आता है, यह hardy weaver principle सजिस्ट करते था, यह क्या होता है, a, l, e, kis frequency, p and q के respect में हमेशा equal आएगी, that a, और वह equal, किसके equal होगा, same to same होगा हमारे one के, यह होता है, अब यह जो भी हमारे पास binomial expression है, mainly यह binomial expression से एक लिया गया है, p, q और एका whole square से लिया गया है, अब generally p, q का whole square को solve करोगे तो क्या होगा, p square plus q, square plus 2q, l, ठीक, यह generally इस equation से लिया गया है, और overall यह सारी सारी value same है, हाँ एक चीज़ धियान रखना, hardy weaver principle change होगा, अगर उसमें कोई fatulation आएगा, और fractulation किस किस कारण्ट्स ओकर होगा, वही हम नश्य स्टार्ट करेंगे, इसके बाद, अब बढ़ते हैं इसे में next topic, gene migration, इसे में क्या क्या factors हैं, उसमें start करते हैं, पहला factor जो की hardy weaver principle को effect करता है, या फिर fractulation ओकर करने में मदद कर सकता है, उसकी बाद, तो सबसे पहले आता है, gene migration और gene flow जिसे बोलते हैं, gene, M-I-G-R-A-T-I migration और gene flow, gene migration और gene flow, जिसके कारण हो सकता है, fluctuation ओकर हो जाए, genetic sequencing में अगर बात किया जाए, तो gene migration और gene flow होता क्या है, दोनों same to same है, gene migration और gene flow एकदम same है, अगर बात करेंगे, तो gene migration और gene flow होता क्या है, सबसे पहले दिये ही आता है, तो gene migration और gene flow, अगर हो सकता है, genes की migration हो, migration यानि होता है movement, movement, यानि एक जगह से दूसरे जगह जाना, उसे बोले जाता है migration तो अगर genes या फिर alleles की migration होती है within our body एक generation से दूसरे generation में ठीका एक generation से दूसरे generation में जो genes की as a accumulation होता है नए generation में passes होती है उस passage के कारण new characters की addition होती है नए growth में नए growing individuals में और धीरे धीरे पुराने वाले जो उसके characters eliminate होना चलू हो जाते है body से और यही पूरा process अपने को gene migration कहलाता है या फिर इसी को हम gene flow भी बोलते हैं ठीक है अब बोलो कि gene flow कैसे होता है देखो gene flow में बता है कि एक generation से दूसरे generation में जो gene transfer होगी उस transfer के कारण जो new characters acquire होंगे वहाँ पास आएगा अपना gene flow अब बात करते हैं कि next के इस factor के उपर depend करते हैं एक तो यह factor होगी है gene migration और gene flow next अपना gene drift genetic drift दूसा जाएगा genetic drift genetic drift genetic drift क्या होता है genetic drift के उपर भी यह सारे-सारे factors बहुत ज्यादा mainly depend करते हैं कि क्या hardy beaver principle change होगा या नहीं देखो genetic drift क्या होता है genetic drift यानि होता है कि overall genetic sequencing में जो changes occur होंगे ठीक है जो changes occur होंगे एक population में एक population के members में अब धीरे-धीरे यह पूरो fluctuation occur कर देगा changes occur कर देगा hardy beaver principle में overall जिसके कारण hardy beaver principle की stability disturb होने लगी तो यह भी एक factor बनता है genetic drift जो की hardy beaver equilibrium को disturb करता है अब नहीं स्था आता है mutation हाँ इसी में हमेज़ा एक ही और धियान रखना है एक ही जाता है founder's effect and founder यह दो concept हैं एक मास में हो सकता है आजाए you and e founder effect यह और दूसरा word है founder ठीक founder effect और founder क्या है founder effect जैने होता है जो की founder के कारण जो effect occur हो उसे बोला जाता है founder ठीक एंड जिसके कारण ओकर हो रहा है उसे बोला जाता है founder नहीं समझाए चलो जिस genetic sequencing या फिर जिस coding के कारण जिस genetic sequencing के कारण new effects occurring होते हैं और उस effects के कारण जो body में changes आते हैं जो character building होता है ठीक है जो frequency में changes आते हैं genetic frequency में जो changes आते हैं उसे हम बोलते हैं genetic or founder effect और जिस genetic frequency में change आता है उसे हम बोलते हैं founder clear है चलो तो इसका भी एक screen shot ले लो थोड़ा सरब करूँगा मैं इसके बाद नेस्ट आता है mutation mutation सभी जानते हैं भाई mutation mutation क्या होता है mutation यानि होता है कि slow और random change जो की body में आकर होते रहते हैं ये over a generation और over a period of life उसे बोला जाता है mutation तो mutation में लिए क्या होता है एक टाइप का random change होता है और एक टाइप का slow process होता है जो की genetic sequencing और बाडी में DNA sequencing ये different different sequencing के कारण आकर होता है हो सकता है ये कोई और effect हो chemical based भी हो सकता है हो सकता है कोई physical based भी हो जाए तो ये different different factors के पर depend करता है और mutation ये ही एक evolution cause करने में मदद करता है हम पहले ही पढ़ चुके हैं तो mutation भी हाडी वीवर principle को हो सकता है effect कर सकता है एक large way में अब इसके बाद बात करते हैं genetic recombination तो चौथा अपना point हो का I think so genetic recombination what is genetic recombination सबसे पहले यही genetic recombination याने होता है genetic के basis पे जो recombination मतलब अगर जो genes या DNA एक साथ meet up करते हैं एक साथ bind up करते हैं उसे बोला जाता है genetic recombination ठीक है genetic recombination हम इससे पहले कहां पढ़े चुके हैं हमने इससे पहले मैं पहले बोला था कि सबसे पहले evolution मत पढ़ना सबसे पहले DNA वाले chapters cover करना ठीक है चलो तो ठीक है वाले chapters cover कियो तो भाई यह बहुत अच्छा है वहाँ पास हमने पढ़ा था genetic recombination genetic recombination है एक ऐसा प्रोसेस है जिसमें दो या दो से अधिक DNA आके एक साथ जोड़ते हैं या फिर दो genes एक साथ जोड़ते हैं उसे बोला जाता है genetic recombination तो genetic recombination में जब meiosis process के वक्त गया gametogenesis process जब हमारे body में होते हैं gametogenesis process कौन सा process है gametogenesis process एक ऐसा process है जिसमें हमारे body में gamet की formation होती है gamet यानि males में क्या sperm की formation होगी और females में o-bam की formation होती है उस process को बोला जाता है gametogenesis ठीक है तो meiosis process के वक्त हमारा जो भी gamet रहते है वो divide करता है और dividing के वक्त जो उसमें genes रहते हैं वो एक दूसरे के साथ overlap करने की कोशिस करते हैं एक दूसरे के साथ attachment होने कोशिस करते हैं वो सारे के सारे process में एक process होता है वो है genetic recombination का अब यह different difference है, जैसे cells में भी genetic recombination होते है, और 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 आप एक cell divide होता है दूसरे cell से, तो एक cell दूसरे cell को हो सकता है, एक साथ खीचनिंग की कोजिस भी करेंगे, ठीक है, कई factors से होते हैं, जो cell division को रोकते हैं body में, तो वो cell division को रोकते हैं, वो भी एक type का genetic recombination को दरसाते हैं, अगर हम कोई भी genetic engineered insulin को या vaccines को अपने body में inject करते हैं, तो वहाँ भी genetic recombination होगा, तो genetic recombination भी एक बहुत बड़ा cause बनता है, जो की hardy finger principle को बदल सकता है, तो यह भी एक factulation cause करने में मदद करते हैं, अब नश बात करते हैं, आखरी, I think so, genetic natural selection, अभी तक हम इसे को पढ़ते आ हैं, तो इसको भी ले लेते हैं, N-A-T-U-R-A-L natural, S-E-L-E-C-T-I-O, natural selection, what is natural selection, natural selection एक ऐसा प्रोसेस है, जो गी हम, जो गी, जो इस individuals, जो इस दुनिया में fit है, वही survive करेगा, उस principle को जो define करता है, वो natural selection, मतलब natural selection एक ऐसा प्रोसेस, जिस पे genetic और inheritance मिली दो factors depend करते हैं, genetic और inheritance factors, body में, new growth को ओगर करने में मदद करते हैं, ठीक, तो कहलाते है, natural selection, natural selection ये प्रोसेस है, एक ताइसा प्रोसेस पर सकते हो, कि जो दुनिया में fit है, वही आगे जाके further survive करेगा, और reproduce भी करेगा, और अपनी generation भी बढ़ाएगा, इसलिए fit रहना बहुत ज़ करना है, चलो हम तो कुछ करते हैं, पर करेंगे, थोड़ा बहुत खेलता हूँ, ठीक है, mobile में game नहीं, असली में game, चलो, ये हो जाएगा natural selection का प्रोसेस, तो ये सारे की सारे प्रोसेस है, जो की hardy beaver principle को fluctuate करने में मदद करते हैं, अब मिली कौन-कौन से effect ये show करते हैं, इस ये पूरा का पूरा एक demonstration है, जो की हम आगे पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले आता है, क्या क्या factors में ली, hardy beaver effects क्या क्या है, effects क्या है, effects क्या है, hardy beaver principles के according, तो पहला आता है effect, stabilization, stabilization, stabilizing हम यहां पढ़ेंगे, एक जोनों ये की है, ठीक है, तो next आता है directional, और तीसरा आता ह disturbance, ये तीन factors आजाएंगे, जो की पूरे के पूरे, overall population के shape को hardy beaver principles के according दिखाएंगे, कि कैसे वो effects हो करते है, और किस conditions में कैसा effect हो सकता है, तो होने को, देखने को, अपने को मिले, तो सबसे पहले, यहां पास, जो हमारे पास, यहां y-axis में है, numbers of individuals with a phenotypes है, मतलब कितने phenotypes, generally उनका phenotypes क्या है, एक natural conditions में, वो phenotypes को यहां डोनेट कर रहे है, यहां पास next आ जाता है, हमारे पास phenotypes favored by natural selection, show कर रहे है, ठीक है, यह, dash, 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 जो की natural selection के, through हमें indicate करेंगे, और यह वाला जो top है, वो medium size individuals को show करेगा, जहां मतलब, एक constant सा development होते रहेगा, इस तरह सा, इस तरह तो मिली यह तीन factors है, एक तो stabilizing, दूसरा directional, तीसरा distributed, तो पहली बात करते हैं, यहां पासा जाएगा, peak at higher, higher and narrow, यह लिखना बूले के, चलो, peak at higher and narrow लिख लेना, तो यह पहला वाला जब stabilizing आता है, तो stabilizing में जो भी हमारा peak value आता है, वो maximum आता है, मतलब यहां जो individual survive कर रहे हैं, individual यहां इस type का अगर growth किसी भी area में हो रहा है, या किसी भी population की group में हो रहा है, तो यहां ज़्यादा तर mean character सो लोग acquire करेंगे, mean character मतलब एक जैसा character होगा, mean character, ठीक है, mean character से यह acquire करते हैं, तो इसमें ज़्यादा तर कोई development, कोई changes और नहीं होता रहती है, इसे बोला जाता है, stabilizing, video clear है, पहली बात बता दो भाई लोग, हां clear है, चलो, next आता है B, B आता है हमारे directional, तो normal जो हमारे पास रहता है, वो over ना तो कोई बड़ा रहता है, ना ही ज़्यादा रहता है, मतलब ज़्यादा कोई development नहीं हुआ रहता है, और ना ही कम ही development होती है, बता अगर directional की बात करेंगे, तो ये directional वाट एटा one side directional रहता है, ठीक है, इसमें जो growth होती है, वो एटा upper side होता है, मतलब हमें सब peak value, peak value, peak value, और higher values को reach करने की गोज़िस करेंगे, मतलब इनका जो peak value ये रहेगा, वो बहुत ज़्यादा narrow रहेगा, मतलब ज़्याद direction होते है, मतलब एक direction में move करेंगे, मतलब development changes हो रहा है, तो लगाता है changes होते रहेंगे, randomly एक के बाद, एक के बाद, एक के बाद, generation to generation changes होते रहेंगे, और at a directional होते रहेंगे, ठीक है, और इनका generally को ज़्यादा peak value, higher peak value इनके लिए देखने को नहीं मिलती है, बड़ ये जो width रहता है, तो operation growth का, वो wide रहता है, ठीक है, जो हमारे पास phenotypes रहते है, phenotypes से वो भी ज्यादा नाकांद, मतलब medium में अपने को देखने को मिलता है, और generally, यहां कौन सा favor होता है, यहां यह mainly favor होते है, natural selection से, मतलब inheritance और genetic variations के द्वारा, यह खुद को प्रेंटना लेता है, यह और बढ़ते हैं, यह सुद्ध हिंदी बोल दिया मने, ठीक है, तो natural selection mainly caused होता है, directional के लिए, अब बात करते हैं, आखरी जो हमारा है, distributives, distributives क्या होता है, distributives यहाने होता है, mainly, कि जो at two directions, मतलब एक splitting type का देखने मिले, आदे लोग इधर जुंड में भागे पड़े हैं, आदे two directional होते हैं, at two directional, मतलब इनका कोई एक बोलो के mean character value तो हम नहीं बता पाएंगे, आदे लोग इधर है, आदे लोग इधर है, इसलिए ठीक है, तो mainly यह two directional होते हैं, और आदे लोग इधर भागते हैं, आदे लोग population के इधर value भागते हैं, ठीक, तो overall इन में क्या रहता है, यह यह भी एक natural selection के ही process है, कि आदे लोग characters values को gain करना चाते हैं, आदे लोग नहीं gain करना चाते हैं, इस तरह का है, ठीक है, अब जो gain करेंगे, नहीं gain करेंगे, वो population के उपर depend करते हैं, ना मैं उसे छोड़ सकता हूं, ना ही आप उसे छोड़ सकते हो, अगर gain होना होगा, तो automatic ह हो जाएका मुझे मेरे रोकने से नहीं होने वाला है, ठीक है, तो यह distributives है, में लिए two directional होता है, और यह भी natural selection process द्वारा favored होता है, ठीक है, सारे के सारे जो भी इस तरह के narrower नहीं सो करें ते हैं, इस ताइप के, इस तरह के dash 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 so करेंगे, और सारे के natural selection के द्वारा favored होंग ठीक, यह था पूरा हाड़ी वीवर प्रिंसिपल्स, इस तो यह एक्जाम point of view से उतना जादा important नहीं है, पर आपके knowledge लिए important था, इसलिए मने इसे add कर दिया था, ताकि आपका भी clear concept कई बार पूछ देता है, क्या क्या effects होते हैं, तो भाई यह इस तीन effects है, stabilizing, directional and distributist, तो जुता डे ही है, और अज बोलती नहीं करना भी, सर्दी होगे मेरों को, चलो मिलता है एक लिए वीडियो पे तर तक लिए पने देहन रखें, जैहिन जा भारत